Hi honey bees, welcome to coffee bee. मैंने रसगुल्ले और गुटखा किंग का व्लॉग देखा। अच्छा, गुटखा किंग से मुझे याद आया, उस घर में दो गुटखा किंग और एक गुटखा क्वीन है। चुकसाना बाजी भी गुटखा खाते हैं भाई। जब वो किचन में थे और गुटखा किंग उस पर जूम कर रहा था ना, तब उनके मुंह में खैनी भरी हुई थी। तो भाई क्यों खाते हैं मुझे समझ नहीं आता। और एक और जो है पिज़्ज़ा नान के पिताजी, वो भी जब गुटखा किंग के पिताजी के साथ बैठे थे तब उनके मुंह में भी वो गुटखा चबा रहे थे। फ्रेंड, हम जो है सबसे आधी आधी गुटखे की खैनी लेकर खाते रहते हैं, शेयर करते रहता है। और क्योंकि हमारी जो है, हमारी पत्नी जो है हमें गुटखा नहीं दिला देती और ना ही खा खाने देती है। फ्रेंड, हम फिर ब्रश कर देते हैं तो उसको पता नहीं चलता है कि हमने गुटखा खा ली, तो ऐसा चलता रहता है। आहूँ मैं गुटखा किंग, तो आपसे आपसे पैसे लेकर खाता हूँ, सबसे मांग मांग के खाते हैं, इसलिए हम किसी को मना नहीं करते हैं। हम चुकसाना को भी बोलते हैं तुम खाया करो गुटखा, कोई बात नहीं है, ताकि हमें जो है उसमें से थोड़ा बहुत मिल जाए, उस पुड़िया में से आधा हिस्सा हम ले लेते हैं। तो हूँ मैं गुटखा किंग, मानता हूँ। फ्रेंड्स, ऐसी बात नहीं है, एक इंसान अपनी आदत छोड़ना चाहता है तो फ्रेंड्स आप उसी बात के लिए ताना मारते हो, ये कहाँ का इंसाफ हुआ? हमारे पति गुटखा किंग नहीं है। लेकिन सालों हमने बता दिया कि हम गुटखा किंग है। तुम पागल आदमी हो क्या? अब एडिटिंग कर दो। हम नहीं करेंगे, हमें घबराहट होती है, बार बार इतनी एडिटिंग करते रहते हैं। जालू गलत बात है, तुम अपनी तो देखो जब चिड़चिड़ी होती हो, तुम जब आप बुरी दिखते हो अपना पार्ट तो ट्रिम कर देती हो, हमारा पार्ट जो है दिखा देती हो, फिर हमें गालियाँ पड़ती है। हम देखो हम साथ साथ है ना बाबू, तो चलता है। ठीक है, तो गूगल पे कर दो हमें। अभी कल तो किया था, अब अब खर्चा हो गया, अब हम सेठ जी है, अब हम तो ले आते सामान अपनी मर्जी का। ठीक है, तुम्हारे इलाके में हूँ इसलिए मान रही हूँ मैं। ठीक है ठीक है, मैं बाबू हूँ, तुम बहुत अच्छी हो, तुम हमारे ख्याल रखते हो। बस बस हो गया, अब बाद में डायलॉग जब कैमरा ऑन हो तब मारा करो, नौटंकी कहीं के। देखो ये ये चिड़चिड़ापन है, हम बताते तुम्हारे फ्रेंड लोगों को, तुम जो है ये सामने ही नहीं आने देती हो। भागो यहाँ से, एडिटिंग करने दो, जब बुलाए तब आना। लेकिन हमारी तबीयत खराब है, तुम्हारी तबीयत से हमें कुछ लेना देना नहीं, हमारे व्लॉग जो है रिकॉर्ड करते रहो, समझे? फालू अच्छी बात नहीं है। फ्रेंड्स, हमारे जो नया एडिटर है हमारे लिए बहुत सारे गिफ्ट लाए हैं, थैंक यू. अच्छा, ये जो नया एडिटर है वो पुराने वाले एडिटर का मैनेजर का क्या हुआ भाई, सौरव का? हाँ, सौरव ने टाटू क्यों बोल दिया प्यारू को? दरअसल ना ये जो प्यारू है, प्यारू अप्पी है, खाली सौरव ने टाटू नहीं बोले, बहुत सारे लोगों ने बोला है। चाहे उसके घर पे खाना बनाने वाली से कपड़ा धोने वाली तक ए टू जेड लोग इसको टाटू बोल देते हैं पंद्रह दिन में। क्यों? क्योंकि ना ये हर किसी को गरम काढ़ा अंकल बनाना चाहती है। जैसे मैडम के मैडम के जो सबसे लॉयल एम्प्लॉय है गरम काढ़ा अंकल, जो कि ऑलराउंडर है, सब कुछ काम करते हैं, बेबी सिटिंग से लेकर भाजी लेने तक जाना, या तो क्राफोर्ड मार्केट से मैडम की पसंदीदा चीज़ें लाकर ताने भी सुनना कि <laughs> गरम कड़ा अंकल जो है डबल चीज़ें ले आए हैं, लेकिन चल जाता है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बता देती है वैसे।
तो जितने लॉयल गरम काढ़ा अंकल है और जितना काम वो करते भाई बहुत सारा काम करते हैं वो तो उतना ही काम टाटू अप्पी जो है सबसे करवाती है कि भाई भाभी अगर करवा सकती तो मैं क्यों ना करवाऊँ। लेकिन भाई गरम काढ़ा अंकल में और उस मैनेजर एडिटर में फ़र्क है। गरम काढ़ा अंकल पढ़े लिखे नहीं है और मैडम चाहे जैसी भी है, मैडम ने उस वक्त पे भी गरम काढ़ा अंकल को रखा था जब वो खुद नहीं कमा रही थी। तो गरम काढ़ा अंकल को कभी नौकरी से नहीं निकाला, उनको जॉब से नहीं निकाला। और गरम काढ़ा अंकल भी लॉयल है भाई, ये भी मानना पड़ेगा। तो वो कम से कम मान लो बारह तेरह साल से तो काम कर रही, मैं देख रही हूँ जब से। मैंने पुराना इंटरव्यू देखा है जहाँ पर मैडम का घर इतना अच्छा नहीं हुआ करता था, वन बी एच के कि टू बी एच के था, तभी भी गरम काढ़ा अंकल खाना बना रहे थे, तब वो खाने बनाने का काम करते थे। अब उसके बाद उसको बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी आई थी भाई, जब वो उसके पास काम नहीं था, लेकिन फिर भी गरम काढ़ा अंकल को तो रखा ना, उस वो अनएम्प्लॉय नहीं हुए। तो उनके अंदर वो लॉयल्टी रहेगी कि भाई अगर इसने मुझे मेरे बुरे वक्त में भी सपोर्ट किया है, मुझे कभी you know काम से नहीं निकाला, तो अंदर उनके है। हर कोई थोड़ी ऐसा होगा। गरम काढ़ा अंकल की तो मजबूरी है, वो पढ़े लिखे नहीं। अब वो जो बंदा था यूके से ग्रेजुएशन उसने कंप्लीट की थी, और वो ये क्या कराती थी ना, ढाई ढाई बजे तक शूट करवाना। और भाई मैनेजर का काम होता है खाली अकाउंट मैनेज करना, फिर अगर किसी को कोलैब करना है तो वो सब हैंडल करना। वो कपड़े को प्रेस करने का काम थोड़ी उसका रहता है। ये अपने कपड़े तक जो होते हैं ना, जो शूट में सामान यूज़ होता है कपड़े वगैरह, वो भी उससे प्रेस करवाती थी और बैकग्राउंड में खड़ा कर देती थी कपड़े जो है दिखाने के लिए। तो कोई क्यों टिकेगा भाई। एक और गुटखा किंग का दोस्त आया था इरशाद, जो कि खाना बनाने का काम करता था, लाया गया था उसे खाना बनाने के लिए, लेकिन ये लोग उससे घर का काम, साफ सफाई, पोछा लगवाना ए टू जेड करवाते थे। तो कोई क्यों टिकेगा भाई। और वो अब जो ड्राइवर ड्राइवर है उसको भी गुटखा किंग ताना मारते हैं, समीर भाई का बहुत मजा है, समीर भाई का बहुत मजा है। अरे तेरे भी तो मजे है गुटके। तो इतना टॉक्सिक अगर वर्किंग इन्वायरमेंट रहेगा तो कोई भी नहीं टिकेगा। इसीलिए भालू ओपी के इधर कोई टिकता नहीं है। गरम का गरम काढ़ा अंकल है या तो हीरा मोती है, वो तो टिक गए हैं मैडम के उधर। और वो जो दीदी है जो खाना बनाते हैं, बर्तन वगैरह धोते हैं, वो भी कब से है तो टिके हुए हैं। उसका मतलब ये है कि भाई हाँ, वो उनके जो काम करने वाले हैं उन, उनके उनसे थोड़ा ज़्यादा काम करवाते हैं, लेकिन पे भी शायद ज़्यादा ही करते हैं, जिस वजह से वो लोग टिके हुए हैं। लेकिन भालू अपी पे उतना करेगी, लेकिन गुटका सेठ जो है, गुटका सेठ के भाई अलग ही तेवर रहते हैं, मैं देखती हूँ। भाई हर कोई मुझसे पूछता था कि वो कहाँ गया, तो भाई वो छोड़ के चला गया, कोई भी नहीं टिकेगा। उसने कम से कम खाली एक आध महीना उसने काम किया होगा, फिर वो चल दिया। और मैंने उसकी इंस्टा स्टोरी देखी थी और हाईलाइट में भी उसने मेंशन कर रखा है कि कोई मेडिकल इमरजेंसी उसके फैमिली में आ गई थी और वो केरला से बिलोंग करता है। सोचो केरला का लड़का पढ़ा लिखा, वो क्यों यहाँ पे काम करेगा इसके साथ जिसको ये ढगला की ढ है। पैसा आने से क्लास नहीं आ जाता। और देखो कमाने को तो ठेले वाला भी लाख रुपए महीने का कमाता है, और जो नाइन टू फाइव जॉब करता है वो कम कमाता है। मतलब ज़्यादातर जो लोग हैं, ज़्यादातर जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो तीस पैंतीस पचास तक इतना कमाते हैं, ठीक है। तो आप अगर दोनों को कंपेयर करो, सबसे पहले अगर दोनों लोन लेने जाए तो किसको मिलेगी, ठेले वाले को कि नाइन टू फाइव वाले को? नाइन टू फाइव वाले को मिलेगी, राइट। दूसरा, अगर एक मानो कि आप कहीं जा रहे हो और कोई पूछ रहा है आप क्या करते हो, तो बोलेगा ठेला लगाता हूँ, और वो बोलेगा कि भाई मैं तो इस फलानी कंपनी में काम करता हूँ, ठीक है। तो देखो उसमें भार है, ठीक है, काम कोई छोटा बड़ा नहीं है, बट आजकल क्या हो रहा है ना, सब लोग कंपेयर कर रहे हैं कि इन्फ्लुएंसर इतना कमा रहे हैं, हम तो नाइन टू फाइव में पढ़ाई लिखाई किसी काम की नहीं। भाई कोई ये सस्टेनेबल करियर नहीं है, आज है कल नहीं है, और कितना भी कमा ले, जैसे कि मैंने बोला ना सौरभ छोड़ के चला गया क्योंकि वो क्लास नहीं है भाई, ढाई ढाई बजे तक जो है शूट कराएंगे, कभी भी उठेंगे, कभी भी खाएंगे, कभी भी पिएंगे, कभी भी ये करेंगे, तो कोई भी नहीं टिकेगा। वो टिकते कौन है, ये जो चाटम चाटू चाटू कारिता करते हैं, ऐसे लोग टिक जाते हैं वहाँ पे, बाकी कोई नहीं टिकेगा। कोई पढ़ा लिखा समझदार इंसान भाई वो अपनी पैंतीस हज़ार वाली नौकरी करना पसंद करेगा इसके एक लाख रुपए से, बात ये है, ठीक। अच्छा, अब जो ये नया एडिटर आया है उसने भाई उसका कोई स्मॉल बिजनेस है, तो ये सबके लिए कुछ परफ्यूम वगैरह लाए थे, तो ही ही ही, ही इसकी क्या ज़रूरत थी करके एक्सेप्ट कर लिया। अरे भाई तू उसकी अगर पहली जो है कस्टमर है तो थोड़ा बहुत उसको पैसे दे दो, तुम्हारे पास तो इतना कुछ है, ही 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 करके बटोर लिया, थोड़ा बहुत उसको दे दो भाई, इतना तो है नहीं, बेचारा मिडिल क्लास है, थोड़ा बहुत पे कर दो और वो सबको ये बोलो कि भाई आप ले सकते हो यहाँ से, उसके बिजनेस को प्रमोट करो। लेकिन नहीं, ये इतनी सेल्फ ऑब्सेस्ड सेलिब्रिटी खाली लेना जानती है, ले लिया ही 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 डोंकी स्माइल दिखाकर, ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत पैसा भी दे दे। है इतना मुफ्त में इतने सारे लोगों को उसने दिया हो तो उसका दिल बड़ा है भाई, उसका बड़प्पन है कि दिया, लेकिन तुम्हारा बड़प्पन ये होता है कि तुमसे एज में भी बहुत छोटा है, और दूसरा कि भाई नया नया बिजनेस है, स्मॉल बिजनेस है, तो पैसा दे तो पे कर दो, लेकिन मजा ले वो पे करे। और ये बच्चों से चॉकलेट तक नहीं छोड़ती, ये किसी को पे क्या करेगी। अगर कोई बच्चा अपनी चॉकलेट दे रहा है ना तो भी ले लेती है, अरे इतनी मोहब्बत से लाए हैं तो हम कैसे मना कर सकते, तुम भी कुछ मोहब्बत में दिला दो। वैसे तुम तो मोहब्बत में भतीजे को भी सगे को नहीं दिलाती, तो बाकियों के बच्चों को क्या ही दिलाओगी। अच्छा हाँ, ये परफ्यूम की इसको खास ज़रूरत पड़ती होगी भाई, क्योंकि इसने ना वो सूट जो पहना है ब्लैक वाला, एक तो ब्लैक कलर का सूट, दूसरा वो भीगी, रात में छत में भीग रही थी, ठीक है। अरे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा बारिश आ रही है, आप भी आओ ना गुटको, आप भी आओ ना। उसके बाद जो है वो गई ग्रोसरी की शॉपिंग करने। उसके बाद वो अपनी खाला की इधर गई, खाला की इधर गई गीले कपड़े में, और बारिश का पानी बहुत भारी रहता है, तो वो भारी पानी रहता है। प्लस अगर आप बाहर जो है नहा के आ रहे हो, आपने ऑलरेडी जो है एक दिन पहले शावर लिया है, तो धूल मिट्टी चिकनापन पसीना सब पूरी बॉडी में फैलेगा और वो बदबू मारता है। और स्पेशली आप बाहर भी गए भाई, बाहर गए तो मतलब बारिश है तो पूरा जो कूड़ा वगैरह फैल रहा है, आप नीचे भी जा रही हो, राशन भी लेकर आए सड़क पे घूम के, और वो तभी भी नहीं नहाई, तभी भी कपड़े भी चेंज नहीं किए भाई, सेम कपड़ों में बेटी खाला के उधर पहुंच गई, वहाँ पे सो भी गई, मतलब बेड वगैरह भी ख-, खराब कर दिया इसने। और इसको खुद को नींद कैसे आती है? चलो बाहर खराब करना वगैरह भी छोड़ दे तो उसको नींद कैसे आती है इतनी गंदगी के साथ? छी, एक नंबर की सुगरी गंधारी औरत है भाई ये, छी।
अब तो मुझे डाउट हो रहा है कि ये बातें करके भी नहाती होगी कि क्या, कैसे पता है ना, बातें करके भी नहीं नहाती होगी मुझे लग रहा है, क्योंकि भाई इतना कुछ होने के बाद जो नहीं नहा रही वो बातें करने के बाद क्या ही नहाती होगी। फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है, हम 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 छोटू से हैं तो हमें सर्दी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, इसलिए हम नहीं नहाए। आप क्यों ऐसी बात करते हो? और हम तो प्रिंसेस है फ्रेंड्स, हमारे अंदर से पसीने की बदबू नहीं, लेकिन हमारे जिस्म से खुशबू आती है, तो ऐसे बात मत किया करो, प्यारू बात नहीं है। अच्छा गुटखा सेठ के अलग ही तेवर रहते हैं। मौदा जाके बोला है वो खजूर लाना भूल गई थी, तो बोली कि आप सर नहीं आप खजूर ले आओ, तो बोलता है लालो एक बात मान लो, तुम्हारा कोई भी काम हमारे बिना नहीं होता है। गुटखा भाई आप भी एक एक जो है बात कान खोल के सुन लो कि आपका भी एक भी काम नहीं होता जब तक वो गूगल पे पे आपको पैसा जो है भेजे ना तब तक, ठीक है। अरे फ्रेंड्स जो उनका है हमारा है, हमारा है उनका है, हालांकि सब कुछ हमारा ही है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स अच्छा लगे तो डेकोरेटिव करके शब्दों को पेश करना पड़ता है ना, वरना ओपोजिशन वाले जो खुश हो जाते हैं, हम नहीं चाहते कि हो जाए। तो फ्रेंड्स हमारे गुटको हमारे लिए सब कुछ है, वो नहीं होते तो हमारा कुछ भी नहीं हो पाता था। भाई भाभी को बड़ा बुरा लगेगा ये सुन के, हमें बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब तो हमारा काम निपट गया है भाई भाभी से, वो कौन हम कौन, हम तो बड़े मतलबी टाइप के हैं, हम खाली गुटकू के ही सगे हैं, हम तो अम्मी के भी नहीं है, अम्मी को भी हम ताने देते थे, आपने देखा नहीं ट्रेन में कैसे बोल दिया कि माँ है हमारी बाजा खाला। तो फ्रेंड्स हम किसी के सगे नहीं, अपने खाली शौहर गुटकू के ही सगे हैं। ओके टाटू। और गुटखा सेठ जो है चुकसाना बाजी को भी टोक रहे थे कि तुम लोगों ने हमारा चावल खा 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 के ख़त्म कर दिया है, कितना खाते हो तुम लोग। अरे गुटकू सेठ अपने आप को भी तो देखो, आप भी कम नहीं हो, आप तो रसगुल्ले के डबल बन गए हो, पूरे रसगुल्ले से भी डबल, पूरा मुंह एकदम दड़े जितना सूज गया है, बड़े बड़े डार्क सर्कल्स आके खा खा कर। हर जब देखो तब फ्रेंड मुझे लगे भूख, मैं जा रहा हूँ खाना खाना है, यही आपका डायलॉग रहता है। अपने आप को भी तो देख लो आईने में, चुकसाना बाजी से खाली पाँच छः किलो कम रहेंगे आप। मतलब एक तो चुकसाना बाजी इसके ब्लॉग में आती है जब मोदा के ब्लॉग होती है, उसमें मान लो कि तीन चार मिनट का तो स्क्रीन टाइम चुकसाना बाजी का है, ऊपर से खाली चावल खाने के लिए ताना दे रहे हैं। आप भी भाला अप्पा बन गए हो, भालू अप्पी के पति। गुटखा सेठ आप देख लिया करो अपने आप को, ठीक है। और गुटखा किंग की चाटुकारिता की तो कोई हद नहीं है। गुटकी जो है अंदर गुलाब जल की बोतल से वो कुछ कर रही थी तो बोले अरे तुम तो एक छोटी बच्ची बन जाती हो, हम बहुत जो है तुम्हें संभाल संभाल के थक गए, मौदा मुंबई से ज़्यादा तुम तुम मौदा में परेशान करती हो। लो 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 गुटकू गुटखा किंग डायपर बदल दो अपनी चुन्नी मुन्नी के, हैं डायपर बदल लो, कपड़े भी बदल दो अपनी जो है छोटी कुटकी सी दस महीने की बच्ची की। अरे वो तो भाई भाभी के बच्चे से भी छोटी है ये तो, भाई भाभी का बच्चा भी जो है इससे मैच्योर है भाई। भाई भाभी का बच्चा भी सीरियस रहता है, जब रिएक्ट करना होता है तभी करता है, जब फालतू बातों में वो नहीं ओवर एक्टिंग करता है इसकी तरह, और चुन्ना मुन्ना नहीं बनता। अरे वो छोटा बच्चा है, वो बड़ों की तरह बिहेव करता है, और ये जो है इतनी ढगी है, ये एकदम बच्ची बनती रहती है, अरे नहीं ऐसा नहीं, अरे बाप रे ये बेबी वॉइस आती कहाँ से भाई। अब तो मैडम भी सुधर गई, अब उसने भी जो है बंद कर दिया बेबी वॉइस में इरिटेटिंग सी बात करना, ओवर एक्टिंग करना, ये सब उसने भी बंद कर दिया। ये कब सुधरेगी, ये चुन्नी मुन्नी कब बड़ी होगी भाई। फ्रेंड्स हमें जो है कैंडिड फोटो खिंचवानी थी, लेकिन गुटकों ने हमारी फ़ोटो अच्छी नहीं खींची। क्यों ऐसा करते पता नहीं। हम तो बारिश में जो है फ़ोटो खिंचवाने वाले थे और अच्छा सा जो है बैकग्राउंड में कोई म्यूज़िक लगा रहे थे, लेकिन गुटको किसी काम का नहीं है, निकम्मा है हमारे पति एकदम। अच्छा दूसरों का एडवाइस दे रही थी कि फ्रेंड्स आप खुले खुले घरों में खुले खुले तारों वगैरह छूना मत। ये एडवाइस अपने बुज़ुर्ग सास ससुर को दो और हो सके तो काम करवा दो भाई। ये जो बेसिक चीज़ें होती है कि भाई खुले खुले तारों को ठीक करना, सही से वो कर देना है, ठिकाने लगा देना, ये सब करवा दो। दूसरों को पता है, लेकिन पहले वो खुले खुले तारों को सेटल कर दो सही जगह पे। आई बड़ी। और भाई ये मौदाहा में गुटखा किंग को राशन तक लेने अकेले नहीं जाने देती, पता नहीं क्या है उसको डर कि अगर उसके मम्मी पापा के साथ बैठ जाएगा तो कहीं उसका दिल पिघल जाए और मौदाहा में ही रुक जाए, तो वह राशन लेने तक पीछे जाती है, हमारे हमारे। गुटखा किंग को वहाँ पे भी अकेला नहीं जाने देते। अब उसमें भी उसको कंटेंट लेना है राशन का भी। कहती है ये काम तो हमारा फेवरेट है। हम्म, हाँ हमें पता है भालोपी, हमें पता है अच्छे से, हर प्रकार की शॉपिंग जो है तुम्हारी फेवरेट है। और भाई कितनी ओवर एक्टिंग, कितनी ओवर एक्टिंग जो है इसकी। प्रिंसेस से गाड़ी तक से उतरा नहीं जाता, बोली अरे हम यहाँ कैसे उतरेंगे। सोचो वहाँ पे इतना गंदा पानी था, उसने काला सूट पहना था, सब वो गंदा पानी वो पैरों में जाना, सब उसकी सलवार तक में सब घुस गया होगा और वो कपड़े उसने चेंज नहीं किए। छी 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 छी। और क्लासी बनती है भाई, जब जा रही थी ना, कहीं जा रही थी तो चुकसाना ने छाता पकड़ा था, तो हो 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 प्रिंसेस ट्रीटमेंट मिल रही है बालू अप्पी को। तो यहाँ सब में प्रिंसेस ट्रीटमेंट चाहिए, लेकिन ये जो है कौन सी गंधारी राजकुमारी है जो कि नहाती ही नहीं है, जो कि ऐसे गंदे कपड़ों में दो दिन निकाल ले। अच्छा जब ये बोलती है ना कि हम भी जो है, हमारा भी मन है, हमें भी बहुत अच्छा लगता है ये जो है राशन लेने जाना, गुटखा किंग कहते हैं आ, हम खुला देंगे तुम्हारी जो मुंबई में दुकान राशन की, हम भाई ना हम खुला देंगे। ओहो हो हो हो, स्पॉन्सर करोगे तुम राशन की दुकान को? चा, चालाक आदमी ये अपना जो है फ़ायदा देख रहा है। ये क्या करेगा, राशन की दुकान खुलवा देगा। अब राशन की दुकान में तो सब कुछ मिलता है, वहाँ पे गुटखा भी दिख रही थी, तो गुटखा किंग जो बोलेगा सालो बहुत लोग जो है गुटखा खाते हैं, हम स्टॉक भरा लेते हैं, और फिर धीरे धीरे से एक एक जो है सरकाता जाएगा। चालू को क्या ही पता चलेगा, थोड़ा बहुत जो है दिखा देगा ये देखो बिक गई है, बिक गए, हम क्या करें, बिक गई। तो गुटखा किंग अपना फ़ायदा जो है इसमें भी देख रहा है। हम्म, सही है। फ्रेंड्स तो नहीं खाते वो, और अभी जो खाते हैं पता नहीं उसने जो है, अब तो उनको डॉक्टर का भी सब पता है, तो धीरे से दांत साफ करवाते हैं, हमें क्या पता चलता है। लेकिन फ्रेंड्स हमारे सामने तो नहीं खा खाते हैं वो। और भाई ने हमें बहुत डांटा था इस बात पे कि तुम्हारे पति ने कैसे बोल दिया कि हाँ मैं हूँ गुटखा किंग, थोड़ी तो जो है शर्म कर लिया करो। भाई आप भी सुट्टा मारते हो, आप भी शर्म कर लिया करो। अब हम किसी का लिहाज नहीं रखेंगे, हमारे शौहर के बारे में गंदा सा एक शब्द नहीं सुनेंगे। वो हमारे सब कुछ है, उन्होंने हमारा रिचार्ज कराया था, आपने नहीं कराया था, तो हम सारी बातें भूल जाएंगे, खाली रिचार्ज की बातें भूल याद रखेंगे, समझे भैया आप? हमारे व्यूज ज़्यादा आते हैं। हाँ टाटू। अच्छा रात में, रात के लगभग हो गए होंगे बारह साढ़े बारह, ठीक है। उस टाइम पे गुटखा किंग कहीं जा रहा था, बारह साढ़े बारह बजे कि ग्यारह बजे कितने पता मुझे नहीं पता, लेकिन बहुत मान लो कि भाई बहुत टाइम हो चुका था, क्योंकि नौ दस बजे तो ये लोग राशन खरीदने गए, उसके बाद हो ही गए होंगे बारह, साढ़े बारह। गुटका किंग कहीं जा रहा था वो ड्राइवर के साथ, तो कहती है अरे ये कहीं जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं। तो गुटका किंग बोला आ जाओ तो मैं राउंड मारा कहलाते। तो बोले नहीं नहीं तुम तुम क्यों ही ये करोगे, मतलब ताना मार रही थी। तो गुटका किंग उसको लेकर गया, इसको हर जगह जाना है भाई, इसको तो लेकर गया, लेकिन वो लहर का मुझे समझ नहीं आ रहा कि आधी आधी रात तक क्यों जागना है भाई। इसको अपने फ्यूचर की कुछ नहीं पड़ी, या तो इस गुटके को कुछ नहीं पड़ी इसके भविष्य की कि मैं पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देने दूँ। यहाँ तक भी ठीक था। ये इतनी, ये ब्रेनलेस लड़की है, सच में ब्रेनलेस। खुद अपने गुटका किंग के पास वाली सीट में बैठ गई और लहर को बैक सीट पे ड्राइवर के पास बैठा दिया। सोचो ये लड़, वो लड़की अभी बड़ी हो रही है, ठीक है, टीनेज में है, मान लिया कि उसके इंटेंशन गलत नहीं है उस लड़के के, वो सीधा है, घर का है, घर जैसा है, वो घर के सदस्य जैसा है, लेकिन घर का नहीं है, ठीक है। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अपनी जो है भाई टीनेजर बहन के पास बैठे। भाई थोड़ी देर के लिए गुटखा किंग के पास नहीं बैठोगे कि दुनिया इधर की उधर हो जाएंगी, और ऐसा कौन सा तुम रोमांस कर लोगे पास में बैठकर। अरे थोड़ी तो थोड़ी तो डिसेंसी मेंटेन करो, थोड़ा तो दिमाग लगाओ भाई। तुम्हारे भाई भाभी जितने भी फोटो इंटरनेट पे मिल जाएंगे ना, जहाँ पे भी गए हैं, चाहे तुम्हारे भाई के दोस्तों के साथ भी है, उन्होंने मेक श्योर किया है कि तुम मैडम के पास वाली सीट पे बैठो, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर बेसिक मैनर्स है और उनको पता है कि घर वाले जैसा होना और घर का होना दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। लेकिन इसको थोड़ी सी भी अक्ल नहीं है, ये करके बैठ गई गुटखा किंग के पास, गधी कहीं की। कभी देखा है कि जनाब ने जो है पिज्ज़ा को वो जो है चंगू मंगू के साथ कहीं भेज दिया सेम गाड़ी में सेम सीट पे? नहीं देखोगे, कभी नहीं देखोगे, क्योंकि पता है कि भाई वो जो है अभी टीनेज में है वो लड़की, ठीक है, ऐसे किसी के साथ नहीं भेज सकते। वो बहुत अच्छे, चाहे लाख अच्छे, लेकिन भाई तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि तुम ना वो जो है बिठाओ। अच्छा पिज्ज़ा की तो गार्जियन है ही, अब लहर की भी गार्जियन है गुटको और गुटकी, चलो अच्छी बात है भाई। लेकिन भाई कितना कंटेंट छापेंगे? कल तो छापा था कि लहर की ये करना है वो करना है, लहर की स्कूल की फ़ीस भरनी। भाई गवर्नमेंट स्कूल दिख रही थी मुझे, उसकी कितनी स्कूल फ़ीस रहेगी, और यूनिफॉर्म दिला दिया और कॉपीज़ दिला दी है, हो गया खर्चा खाली दो ढाई हज़ार। लेकिन लहर को अपनी चेली बना कर रखा है, अम्मा तो डोलाई तो बेटा हम इसके साथ भिजवा देंगे, नहीं बेटा मोई दिल ना माने, तुम आपका दिल नहीं मान रहा अपनी पोती के लिए भी कभी कुछ बना दिया करो। आपकी खुद की बेटी बीमार है, बेटी दामाद दोनों उनके लिए कुछ बना के भिजवा दो। यहाँ पे तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन नहीं, पैसा पैसा पैसा, जड़ ही तो अम्मा द डोल है भाई ये लालची पने की। तो अम्मा द डोल से क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन गुटखा सेठ जी की बातें सुनो भाई, रसगुल्ले ने ऑलरेडी उसको जो है दो शर्ट दिलाए थे, ठीक है, तो वापस से गुटखा सेठ दो लाए, तो बोले अरे हम तो दिलाए थे ना दो शर्ट, क्यों तुमने दिलाए? लहर भी बोल रही है कि हमने तो बोला था। तो गुटखा सेठ बोला कोई नहीं बाद में पहन लेगी। अरे बाप रे, देख रहे हो, देख तेवर देख रहे हो, इसलिए तो मैं सेठ बोल रही हूँ ना। सेठ जी के तेवर आजकल एकदम ही बदल गए हैं, लगता है चाबी दे दी है बालूपी ने खजाने की, या तो एटीएम कार्ड को ही दे दिया है भाई। गुटखा सेठ के तेवर एकदम बदले बदले से आजकल। अच्छा ये प्रिंसेस का मुझे समझ नहीं आता, प्रिंसेस रसगुल्ली का मुंबई में होती है तब हर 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 रोज़ जो है रात में गुटखा किंग के लिए कुछ ना कुछ बनाती है, आपके लिए खाना बना रही, आपके लिए ये बना रही, सुबह का नाश्ता बनाती है, सब कुछ। लेकिन मौदा में आकर ही क्या इसके हाथ में मेहंदी लग जाती है, कुछ भी नहीं करती है। बोलती है कि भाई हमारे लिए स्पेशल बनाई ये क्या? अरे तुम्हारे भी तो सास ससुर आए हैं, तुम भी तो खुद से कुछ बनाकर खिलाओ उनको, कुछ स्वीट या कुछ भी उनका फेवरेट जो हो। खाली दावतें लेना जानती है और यहाँ पे तो कुछ नहीं करेगी भाई। क्यों भाई, वहाँ पे तो तुम करती हो खुद के पति के लिए, तो यहाँ करने में क्या जो है तुम्हें आलस आ रहा है भाई? जाएंगी खाली रिव्यू करेंगी, फ्रेंड्स आज मछली बन रही है, हमें नहीं कभी पत दिखी, हमें नहीं बनाई, हम देखेंगे कैसे बनती है। फ्रेंड्स आज तो नसबंदी, सॉरी क्या मुंह <laughs> मुंहबंदी बनी है, फ्रेंड्स हम देखेंगे कि कैसे कैसे बनती है ये। भाई अगर तुम्हें कुछ बनाना है, कुछ सीखना है तो तुम उनसे जो इंस्ट्रक्शन लो कि भाई कैसे बनाना है, तुम बनाओ। लेकिन मजाल है प्रिंसेस जी बनाए, और मैं एडिटिंग करनी रहती फ्रेंड्स, एडिटर लाई है तो भी एडिटिंग का बहाना देकर ऊपर चढ़ जाती है। मतलब इसका उल्टा है, मोदा हमें ये ऐसे बिहेव करती है जैसे उसका जो है भाई मायका हो, और मुंबई में जो है गुटखा किंग के लिए सब कुछ करती है जैसे मुंबई उसका ससुराल हो। तो उसका मतलब ये है कि भाई इसके सास ससुर या ससुराल वाले ना जेन्युइनली अच्छे हैं, वो जो गुणगान गाते रहते हैं ना लोग, बहुत अच्छी ये है वो है, और पतीले भर भर के खाना बनाना पड़ता है, वो नहीं है यहाँ पे। इसके ससुराल वाले जेन्युइनली अच्छी है, उसकी सास वगैरह सही है। ये बात है कि भाई प्रेशर नहीं है इस पर कुछ भी। उसकी सास ने जो है खाना गिरा दिया था, बेचारी ने समेटने लग गई, तो, तो वो है अच्छी लेडी है, ये बात है। अम्मी ने मुझे बहुत अच्छे से रखा है, अगर उस मैडम को ये सास मिलती तो हा हा क्या ही कहना, मैडम तो भाई सर पे चढ़ा देती। और पेटी खाला को मायके वाला बना दिया क्योंकि उसको पता है कि भाई उसकी भाभी और अम्मी तो दावत देने से रहे, भाई भाभी ने तो एक सूट तक नहीं दिलाया, या तो वो जब गए तभी भी नहीं आए और आए तब भी, भी नहीं आए। तो बेटी खाला को ही मायके वाला बना दिया और निपटा दिया कि भाई मायके वालों ने दावत दे दी मेरे जो है सास ससुर को, जबकि वो बीमार थी, ठीक है, उसकी खाला बीमार है फिर भी उसने सब कुछ बनाया और वो करा। और प्रिंसेस जी गए और खाली कटे कटाए जो है भाई सब्जी वगैरह थी उसमें कड़छी लाने लग गए, बोले हम मदद कर रहे हैं फ्रेंड्स। इसके अंदर थोड़ा सा भी ऐसी दया भावना नहीं है किसी के भी प्रति, इसके पति के प्रति नहीं है तो खाला तो बहुत दूर की बात है कि भाई बीमार है मैं हेल्प कराऊँ, बस कैमरा लेकर जाएगी फ्रेंड्स हमने ये कर लिया फ्रेंड्स, ये कर लिया फ्रेंड्स, खाला खाना बना रहे फ्रेंड्स, चुकसाना बाजी ये करी, लहर ये करे, रहे धूल है तुम्हारी ज़िंदगी पे, जिस तुम्हारे में इंसानियत ही नहीं है कि भाई कोई बीमार है तो उसे कैसे ट्रीट किया जाए, उसकी मदद की जाए, कुछ नहीं, बस कंटेंट निकलना चाहिए। और भाई लहर क्यों पड़ी पसरी रहते बेटा, पढ़ाई कर ले, पढ़ाई कर ले, पढ़ाई कर ले, कुछ नहीं होने वाला इसके पीछे जो है आगे पीछे घूमने से। और लहर अब जो है सर्वेंट का भी काम करेगी, खाना इधर उधर पहुंचाने में, अम्मा दरबाले मैं इसके साथ भिजवा दूंगे। तो यही होता है भाई, जब आप अपना काम नहीं करते हो और वो दखल अंदाजी करने जाते हो तो यही होता है, वही करना पड़ता है आपको, ठीक है। और ऊपर से ताने भी खाने रहते हैं। खसखस गिरा दिया तो पेटी खाला शिकायत कर रही थी भालू अप्पी को, पेटी खाला जरा अपनी बेटी का भी देख लो, उनसे तो चला भी नहीं जाता, चलते चलते गिर पड़ती है, हैं उसका तो वहाँ पे भी ध्यान नहीं रहता हर, और इतने सारे इंग्रेडिएंट वेस्ट करती है केक के नाम पे, वो जो अगली लुकिंग केक रहते हैं जो कि कोई खा भी नहीं पाता ज़्यादातर, उसमें इतना सारा खर्चा और जो इंग्रेडिएंट को वेस्ट करती है उसको भी कुछ सिखा दिया करो। खसखस जो है गिरने पर इतने ताने मार देना कि गिरा दी हमारा खसखस, हमारा खसखस गिरा दी।
और भालू अप्पी जो है, भालू अप्पी द ग्रेटेस्ट, वो भी ताना मार रही है कि फ्रेंड इसका अच्छा है, बेशर्मों की तरह जो है ढीठ बन जाओ, सॉरी सॉरी बोल दो। अरे बाप रे, ये बोल कौन रहा है जिससे एक काम बराबर से नहीं होता है, जो कि खुद भी बना बनाया खाना जिसको उसकी जो है कुक ने बनाया था और उसकी सास ने परोसा था, वो भी हाथ से गिरा देती है और वहाँ पे भी नौटंकी करती है, ढीठ बनकर रोने लगती है, नहीं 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 नहीं, मैं चीट कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ। उसकी सास आती बुजुर्ग बेचारी जिसके पैरों में दर्द है, सीढ़ी चढ़ के आती है, वो सब समेटती है और नीचे लेकर जाती है और दूसरा खाना भी इस प्रिंसेस को देती है कि खा ले। और ये बोलती है, इतनी ढीठ है कि भाई रोकती है कि गिर तो गया मुझसे, मैं समेट लूंगी। तुमसे बड़ा तो कोई ढीठ नहीं है, तुम तो इतनी बड़ी ढीठ हो, तुम्हें इतनी ज़्यादा गालियाँ पड़ी थी तो, तो तुम इतनी ढीठ हो कि तुमने सॉरी भी नहीं बोला कि भाई मैंने डिसरिस्पेक्ट की है, सॉरी। नहीं, तुम तो कभी भी नहीं बोलती क्योंकि तुम ढीठ हो, तुम्हें अब कमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता। और वो ढीठपना तुम्हारे अंदर से ही उसके अंदर आया है, जैसे कि तुम लोग जंक खाते हो वो भी खा मोटी हो गई ना, सेम तुम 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 तुमसे ही उसने जो है ढीठपना सीखा है कि ढीठ कैसे बना जाए, किसी भी बात से कैसे फ़र्क ना पड़े। तुम्हारी संगत का असर हुआ है उस। And I pray for her कि भाई जितना हो सके उसको जल्दी एहसास हो जाए कि भाई हवा में उड़ना, किसी और के पंखों पे, किसी और के जो है भाई पंखों पे सवार होके उड़ना और खुद की पंखों पे उड़ना दोनों अलग चीज़। I wish कि कोई उसे समझाने वाला हो, उसके पापा समझाए या तो वो भालू ही भाई दूर हो जाए तो बहुत सबसे सही रहेगा। लेकिन ये इसका तो प्रोग्राम चलता ही रहता है हर दो तीन महीने में, ये मुंबई मोदा मुंबई मोदा कंटेंट के चक्कर में। तो ये ना तो खुद ज़िंदगी में कुछ कर पाई है, व्लॉगिंग कुछ करना नहीं है। तो ये देखना आज से दो साल बाद ना, दो या तीन साल बाद कौन ये कौन मैं, जैसे वो पिटारा यासीन थी ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा निखिल को ही देख लो, एक वक्त पे इंडिया का नंबर वन ब्लॉगर था, आज देख लो इसके कितने व्यूज़ आते हैं, लाले पड़ रखे, सेम हो जाता है। ये कोई सस्टेनेबल करियर नहीं है। तो ये खुद तो कुछ नहीं बन पाई और ना अपनी बहनों को कुछ बनने देगी। पिज़्ज़ा का तो भाई करियर स्वाहा कर दिया है, अब लहर की बारी है। और अपनी गरीब खाला जो है उस पर एहसान जता रही थी कि फ्रेंड्स ये देखो हमारा डिनर सेट था बारह साल पे, अम्मी हमें खाना नहीं खिलाती इसलिए इतना टिक गया। अच्छा, ये जो गरीबी का एहसास दिला रही है ना, उन्हीं के दो बच्चों को दिखा दिखा कर अपना चैनल तूने ग्रो किया है, ठीक है, उनको खूब जो है तूने एक्सप्लॉइट किया है, खूब यूज़ किया है। और उसकी बेटी का तो करियर तुमने ऑलमोस्ट ख़राब ही कर रखा है, है ना, ना उसका पढ़ाई में देने लगता है, ना कुछ उसमें स्किल है। वो लड़का बच गया क्योंकि जनाब उसके गार्जियन है, ठीक है, उसकी भाई हेल्थ इश्यूज भी नहीं है और वो बाकी एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट करता है क्योंकि जनाब उसके गार्जियन है। तो वो लड़का तो बच गया, लेकिन बेटी के तो भाई तूने खूब वो कर दिया एक्सप्लॉइट। और एक बात अगर आपने नोटिस की हो, उसने ना नान को ताना मारा था कि Rehaan तुम कुछ ज़्यादा नहीं बोल रहे हो आजकल, जब वो लोग लोनावाले में गए थे ना तब, क्योंकि नान के गार्जियन है जनाब और मैडम, तो इसलिए कि तुम, मैं देख रही हूँ आजकल तो तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो, तो इसको बड़ी तकलीफ होती है कि भाई ये भाई भाभी की टीम में कैसे चला गया, ये मेरी टीम में क्यों नहीं है। और भाई इतना अंदर इसके जहर भरा है कि जन्मदिन तक wish नहीं किया उसको, क्योंकि फ्रेंड्स अब हमारी टीम में नहीं रहा नान, भाई भाभी की टीम में है, तो फ्रेंड्स अब वो प्यारू नहीं रहा इसलिए हमने उसको टाटू कह दिया। ऐसा थोड़ी चलेगा, हमारी टीम में खाली पिज्जा और लहर है, हम उनको ही सब कुछ करेंगे। अच्छा नहीं हुआ, क्यों नान तुमने हमारी टीम को छोड़ दिया?
हम भी मस्त बिगाड़ते थे तुम्हारे करियर को, स्वाहा करते थे, क्यों नहीं करने दिया? चलो फ्रेंड्स, हमें मुंबई जाने के लिए पैकिंग करनी है। अब हम भी, हमें भी देखो कंपटीशन करना रहता है भाई भाभी के साथ। हम भी जो है नान को लेके जाएंगे जियो मॉल में और जूते वूते दिला देंगे ताकि हम हमारी अमीरी भी दिखे ना फ्रेंड्स। ओके टाटू, मोदा में बहुत घबराहट होती है। चलिए जी, फिलहाल के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।